नमस्कार, A1 न्यूज देख रहे हैं आप, मैं हूं शिवांगी। आज है 27 मार्च, तो चलिए फटाफट जानते हैं Bihar की तमाम बड़ी खबरों को। पहली खबर है, गर्मी के मौसम में भी वातावरण में लगातार परिवर्तन हो रहा है। इस वजह से लोगों की कई तरह की कार्य प्रभावित हो रहे हैं। अब मार्च माह समाप्ति की ओर है। इस स्थिति में अभी मौसम आए दिन परिवर्तित हो रहा है। मौसम विभाग की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार रविवार को अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी होगी, लेकिन आसमान में बादल छाए रहेंगे। कभी-कभार धूप भी निकलेगी। शनिवार को भी आकाश में अधिकतम समय बादल छाया हुआ था। दोपहर में अचानक आसमान में इस कदर बादल छाए कि लोगों को फिर बारिश होने की संभावना नजर आने लगी। शनिवार को अधिकतम तापमान 33 डिग्री था, जबकि न्यूनतम तापमान 21 डिग्री था। इस तरह रविवार को अधिकतम तापमान में 33 डिग्री की बढ़ोतरी होकर 35 डिग्री पर पहुंच गया। 35 डिग्री अधिकतम तापमान गर्मी के दृष्टिकोण से ज़्यादा होता है, लेकिन आसमान में बादल छाए रहने की वजह से अभी गर्मी ज़्यादा नहीं पड़ रही है। हालांकि सोमवार से मौसम साफ होने की संभावना है, लेकिन फिर गुरुवार से अगले तीन दिनों तक मौसम में आकाश में बादल छाए रहने की संभावनाएं जताई गई है। इन दिनों की कटनी अब शुरू हो गई है। इस स्थिति में मौसम खराब रहने से किसान काफ़ी चिंतित नजर आ रहे हैं। कारण है कि पिछले सप्ताह तीन दिनों तक बारिश होने से किसानों को काफ़ी क्षति उठानी पड़ी थी। अगली खबर, Bihar के सभी सिविल कोर्ट और अनुमंडल कोर्ट में गर्मी के समय में तीन माह चलने वाली प्रातःकालीन न्यायिक कार्य व्यवस्था समाप्त कर दी गई है। High Court ने इससे संबंधित नियम को रद्द कर दिया है। High Court के आदेश के बाद Bihar सरकार ने भी इस बाबत गजट प्रकाशित किया है। अंग्रेजों के समय से जिले के सभी कोर्ट में गर्मी में तीन माह अप्रैल, मई और जून में प्रातःकालीन न्यायिक कार्य व्यवस्था चली आ रही थी। इस व्यवस्था और नियम को रद्द करने के बाद Bihar के सभी सिविल कोर्ट व अनुमंडल कोर्ट में दिन में ही न्यायिक कार्य चलेगा। High Court ने राज्य के सभी जिला न्यायाधीश को आदेश भेजा है। High Court के आदेश पर पटना जिले के न्यायाधीश राजीव रंजन ने 30 अप्रैल से चलने वाले जिला प्रातःकालीन न्यायिक कार्य व्यवस्था के आदेश को रद्द कर दिया है। इस आदेश से मुकदमा पक्षदारों और अधिवक्ताओं को बड़ी राहत मिली है। प्रातःकालीन कोर्ट चलने से दूरदराज के पक्षकारों और अधिवक्ताओं को काफी परेशानी होती थी। अगली खबर, मुजफ्फरपुर जिले के 5000 से अधिक शिक्षकों को पेंशन की टेंशन है। जी हाँ, यूटीआई पेंशन स्कीम में वेतन से कटौती के बाद भी योजना की राशि नहीं दी जा रही है। सरकार ने दी गई राशि पर रिपोर्ट मांगी तो इसका खुलासा हुआ है। यूटीआई के अधिकारियों ने केवाईसी नहीं होने का हवाला दिया है। आपको बता दें कि सितंबर 2020 के बाद ईपीएफ योजना शुरू होने पर शिक्षकों के अन्य लाभ भी खत्म कर दिए जा चुके हैं। ऐसे में जिन शिक्षकों ने पिछले 8 से 10 साल में यूटीआई पेंशन स्कीम के तहत कटौती करवाई, उन्हें कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। नियोजित शिक्षकों के लिए यूटीआई पेंशन स्कीम शुरू की गई थी। इसके तहत शिक्षकों को न्यूनतम पाँच सौ रुपये और अधिकतम इच्छानुसार राशि कटौती करवाना था। इसमें सरकार की ओर से हर महीने दो सौ रुपये अंशदान देने का निर्णय लिया गया था। जिले में लगभग दस हजार नियोजित शिक्षकों को इसके तहत खाता खुलवाया। यूटीआई के जिला एसोसिएटेड डीटी अग्रवाल ने बताया कि 2015 के बाद से ही सरकार ने अंशदान की राशि नहीं मिली थी। ये राशि अभी आवंटित हुई है। एक साल पहले तक केवाईसी अनिवार्य नहीं था। इसकी अनिवार्यता होने के बाद प्रखंड स्तर पर सूचना दी गई, मगर लगभग सभी प्रखंडों में 45 से 50 फीसदी शिक्षकों का केवाईसी नहीं आ पाया। अगली खबर, आस्था और महापर्व छठ नहाय खाए के साथ शुरू हो गया। 26 को खरना था। सोमवार यानी आज संध्या काल में अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा और मंगलवार को उगते सूर्य की पूजा के साथ व्रत पूजा हो जाएगा। त्योहारों की भीड़ को ध्यान में रखते हुए राजधानी पटना के ट्रैफिक सिस्टम में बदलाव किया गया है। प्रशासन ने चैती छठ को देखते हुए शहर के नौ वाहन रूट में बदलाव किया है। Chaiti Chhath Puja पर पटना के दीदारगंज के कारगिल चौक तक अशोक राजपथ पर व्यावसायिक वाहनों पर परिचालन नहीं होगा, लेकिन कारगिल चौक से शाहपुर तक केवल छठ व्रतियों के वाहन जा सकेंगे। आशियाना दीघा रोड में आशियाना मोड़ से दीघा की ओर किसी प्रकार के व्यावसायिक वाहन नहीं चलाए जाएंगे। इस रूट में छठ के दौरान इन वाहनों का परिचालन रामजी चक रूपसपुर नगर रोड से होगा। जिस जिला यह व्यवस्था 27 मार्च की दोपहर से 2 बजे से 28 मार्च की सुबह 8 बजे तक लागू रहेगी। बाईपास थाने के सामने गुरु गोविंद सिंह लिंक पथ होकर सभी प्रकार के व्यावसायिक वाहन, जिसमें तीन पहिया भी शामिल है, उनका प्रवेश वर्जित रहेगा। सिर्फ छठ व्रती वाहन का प्रवेश होगा तथा सिटी स्कूल के पास रोक दिया जाएगा।